प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वेदाक्षी क्लासेस में। मैं आपका केमिस्ट्री टीचर आकाश शुक्ला आपको पढ़ाऊंगा क्लास नाइन से लेकर के ट्वेल्थ तक की केमिस्ट्री। तो बच्चों, आज के अपने इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का एक बहुत ही खूबसूरत चैप्टर जिसका नाम है विलयन। तो बच्चों, हम लोग विलयन चैप्टर की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि विलयन शब्द का अर्थ क्या है और ये विलयन हमारे दैनिक जीवन में कहाँ-कहाँ पर प्रयोग होते हैं। तो बच्चों, विलयन शब्द जो है वो बना है विलय से, और विलय का अर्थ होता है मिल जाना, शामिल हो जाना, घुल जाना। जैसे आप सुना करते होंगे इतिहास में कई बार ये विलय शब्द का जिक्र देखने को मिलता है कि इस महाराजा ने उस जगह का अपने राजधानी में विलय कर लिया, उस देश को जीत करके अपने में विलय कर लिया। तो विलय शब्द का अर्थ होता है बच्चों किसी एक चीज़ का दूसरे के साथ मिल जाना, अर्थात घुल जाना। इस चैप्टर के अंतर्गत भी बच्चों हम लोग ऐसा ही कुछ पढ़ने वाले हैं। हम यहाँ जानने वाले हैं ऐसे पदार्थों के बारे में जो किसी दूसरे पदार्थ के साथ घुल करके बना देते हैं विलयन। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं इस चैप्टर में अपनी जर्नी को और जानते हैं कि विलयन की परिभाषा क्या होती है। तो बच्चों, आपने अपने दैनिक जीवन में कभी न कभी ग्लूकोज, चीनी, नमक इत्यादि को पानी में तो घोला ही होगा, और जब आप बच्चों पानी में इन चीज़ों को घोलते हो तो घोलने के बाद आपको प्राप्त हो जाता है विलयन। तो इस विलयन को बनाने के लिए मान लीजिए आपने यहाँ पर चीनी को चुना, चीनी का आप विलयन बनाना चाह रहे हो, तो जब आप चीनी को पानी में घोलोगे तो आपको मिलेगा शरबत। तो बच्चों, चीनी और पानी का जो घोल है उसे हम यहाँ पर शरबत कह रहे हैं। अगर इसी को हम केमिस्ट्री के टेक्निकल शब्दों में कहें तो बच्चों चीनी यहाँ पर कहलाएगा विलेय पदार्थ। विलेय अर्थात जो विलीन हो रहा है, जो घुल रहा है, जो मिल रहा है, किसमें? पानी में। तो पानी को बच्चों हम लोग यहाँ पर कहेंगे विलायक। तो आपने जाना कि विलेय और विलायक मिलकर के बच्चों क्या बनाते हैं? विलयन बनाते हैं। तो किसी भी विलयन की जो रचना है वो विलेय और विलायक से होती है। आपको इस अध्याय में <clears throat> हमेशा यह बात ध्यान रखनी है कि जब भी आप किसी विलयन का निर्माण कर रहे हो तो विलेय की मात्रा <clears throat> माफ कीजिएगा, तो विलेय की मात्रा अल्प और विलायक की मात्रा अधिक होनी चाहिए, क्योंकि विलेय हमेशा घुल करके विलायक की भौतिक अवस्था को प्राप्त कर लेता है। जब आप चीनी या ग्लूकोज को पानी में घोलते हो तो उनकी भौतिक अवस्था है बच्चों ठोस, और पानी में घुल जाने के बाद अब उनकी अवस्था ठोस नहीं रहती, अर्थात अब वे भी पानी की अवस्था में अर्थात द्रव अवस्था में आ जाते हैं। तो इसी को बच्चों हम लोग कह रहे हैं विलयन, जिसमें कोई विलेय किसी विलायक के साथ मिल जा रहा है, शामिल हो जा रहा है, घुल जा रहा है। तो समझ गए होंगे आप विलयन शब्द का शाब्दिक अर्थ है, विलयन शब्द विलय से बना है और विलय से बना है विलय, और विलय विलायक में घुल करके ही बच्चों क्या बना देते हैं, विलयन। तो चलिए यहाँ पर इसकी हम लोग टेक्निकल परिभाषा लिख लेते हैं। तो टेक्निकल परिभाषा क्या है बच्चों विलयन की? परिभाषा है विलेय तथा विलायक के समांगी मिश्रण को, विलेय तथा विलायक के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं, विलयन कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखिए एक शब्द जरूर आपको ध्यान देना चाहिए और वह शब्द है समांगी। समांगी का अर्थ होता है ऐसा विलयन प्राप्त होना चाहिए जिसमें विलेय के कण विलायक के कणों के साथ पूर्ण रूप से मिश्रित हो जाएं, अर्थात विलेय का कोई भी कण विलायक से पृथक नहीं दिखाई देना चाहिए। ऐसे विलयनों को बच्चों हम लोग कहते हैं समांगी विलयन। जब आप चीनी को पानी में घोलते हैं तो चीनी का प्रत्येक कण पानी के साथ घुल जाता है, कोई भी चीनी का कण पानी से अलग नहीं दिखाई देता। तो अर्थात चीनी और पानी का जो विलयन है वह बच्चों है एक समांगी मिश्रण, अर्थात एक समांगी विलयन। इसी की तरफ, इसी का उल्टा अगर आप दूसरी तरफ देखें और आप चीनी की जगह घोल दें किसको, बालू को, और बालू पानी का मिश्रण बना लें, तो क्या बच्चों बालू पानी में घुलेगी? आप कितना भी चम्मच लेकर के डिसॉल्व करते रहें, घोलते रहें, कभी भी बालू पानी में नहीं घुलेगी। अर्थात बालू के कण पानी के साथ पूर्ण रूप से मिश्रणीय नहीं है, अर्थात यह एक समांगी विलयन नहीं है, यह हुआ एक विषमांगी विलयन। और ऐसे विषमांगी विलयनों का अध्ययन बच्चों में इस चैप्टर के अंतर्गत नहीं करना है। हमें सिर्फ ऐसे विलयनों को इस चैप्टर में पढ़ना है जो हो समांगी, जिनमें विलायक माफ कीजिएगा, जिनमें विलय विलायक के साथ पूरी तरह से मिश्रित हो जाए। जब आप बच्चों नमक या चीनी या ग्लूकोज या यूरिया को पानी में घोलते हो तो इनके कण विलयन के प्रत्येक हिस्से में समान रूप से घुल जाते हैं। ऐसा कोई भी हिस्सा नहीं होता जहां पर कहीं पर चीनी की मात्रा कम हो और कहीं पर चीनी की मात्रा अधिक हो। अगर हम देखें तो चीनी के कण पानी के साथ प्रत्येक स्थान पर समान रूप से दिखाई देते हैं।
इसका अर्थ यह हुआ बच्चों कि चीनी और पानी का जो मिश्रण है वह कैसा मिश्रण है? एक समांगी मिश्रण है। यह विषमांगी तब होता कि चीनी का कोई एक हिस्सा किसी एक हिस्से में पानी के ज़्यादा घुल जाता और दूसरे हिस्से में कम घुलता, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। जब आप समांगी मिश्रण की बात करते हैं तो एक एक पानी का कण प्रत्येक हिस्से में बराबर से घुलता है। अगर आप चम्मच लेके किसी एक हिस्से से पिएं पानी को, बने हुए शरबत को, तो उसकी मिठास और किसी दूसरे हिस्से से पिएं तो उसकी मिठास समान ही लगेगी। ऐसा नहीं होगा कि बना हुआ शरबत किसी एक हिस्से में ज़्यादा मीठा है और किसी दूसरे हिस्से में कम मीठा है। तो उम्मीद है आप इस एक रूपता को समझ चुके होंगे। एक रूपता अर्थात यूनिफॉर्मिटी को आप जान गए होंगे। समांग का अर्थ है यूनिफॉर्म सॉल्यूशन, अर्थात एक ऐसा विलयन जिसमें विलेय विलायक के साथ एक रूपता ग्रहण कर ले, विलेय विलायक का मिश्रण एक रूप हो जाए, एक समान हो जाए, एक जैसा हो जाए। ठीक है बच्चों, तो चलिए बच्चों, हम लोगों ने यहाँ पे जाना विलेय क्या होते हैं, विलायक क्या होते हैं और समांगी मिश्रण क्या होते हैं। अब बच्चों हमें यहाँ पर जिस बात का ध्यान देना है वह है कि जब भी हम किसी विलयन को बनाते हैं तो बच्चों किसी भी विलयन को बनाते समय हमें एक छोटी सी बात का ध्यान रखना चाहिए कि विलयन के जो दो कंपोनेंट हैं, दो अवयव हैं, वो कौन-कौन से हैं? विलेय हैं और विलायक हैं। तो जब भी बच्चों आप किसी विलयन को बनाएं तो उसमें विलेय की मात्रा हमेशा अल्प होनी चाहिए और विलायक की मात्रा हमेशा क्या होनी चाहिए? अधिक होनी चाहिए। किसी भी विलयन में इस चैप्टर के अंतर्गत आप जितने भी विलयन पढ़ेंगे सभी में विलेय बहुत थोड़ा और विलायक बहुत अधिक मात्रा में होगा, तभी तो विलेय विलायक में जाकर के विलायक की भौतिक अवस्था को प्राप्त कर लेगा। चीनी पानी में घुलने के बाद चीनी के प्रत्येक कण पानी के समान हो जाते हैं, अर्थात द्रव हो जाते हैं। तो यही बच्चों कहलाता है विलेय की अल्प मात्रा और विलायक की अधिक मात्रा, क्योंकि विलेय विलायक के साथ तभी समांगी मिश्रण बना सकता है जब विलेय का प्रत्येक कण विलायक के साथ इस प्रकार से मिल जाए कि विलेय की भौतिक अवस्था विलायक की भौतिक अवस्था के जैसी हो जाए। भौतिक अवस्था का मतलब ठोस, द्रव या गैस। ठीक है, तो आपने ये जान लिया कि विलेय हमेशा अल्प और विलायक हमेशा अधिक होना चाहिए। बच्चों एक चीज और जान लेनी है आपको यहाँ पर छोटी सी, कि इस चैप्टर के अंतर्गत आप जितने भी विलयनों का अध्ययन कर रहे हैं सभी के सभी हैं बाइनरी सॉल्यूशन। बाइनरी विलयन क्या होते हैं? तो बच्चों बाइनरी सॉल्यूशन होते हैं ऐसे विलयन जिनमें <clears throat> एक विलेय हो, क्या हो? एक विलेय और एक विलायक हो। अर्थात हमें यहाँ पर ऐसे विलयनों के बारे में स्टडी करना है जिसमें किसी एक विलेय को एक विलायक में घोला जाए। ऐसे विलयन नहीं पढ़ने हैं जिनमें यूरिया भी घोल दिया, चीनी भी घोल दिया, नमक भी घोल दिया और ऐसा मिला करके बना लिया एक कॉम्पैक्ट एक सॉल्यूशन जिसमें बहुत सारे विलेय पदार्थ उपस्थित हैं। तो ये बात ध्यान रखें, हमें यहाँ पर सिंपल चीज़ें पढ़नी है, सिर्फ ऐसे विलयनों का अध्ययन करना है जिसमें एक विलेय एक विलायक हो, अर्थात बाइनरी सॉल्यूशन हो। इन्हें हिंदी में द्विअंगी विलयन कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब हम लोग आगे जानते हैं और आगे समझते हैं कि जो हम लोगों ने विलयन बनाए हैं, जो हम विलयन पढ़ रहे हैं, ये विलयन भौतिक अवस्था के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं। तो बच्चों, विलयनों के प्रकारों के बारे में हमें जानना है। अब विलयन के प्रकार, टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन। तो बच्चों, भौतिक अवस्था के आधार पर जो विलयन के प्रकार बताए गए हैं वो बताए गए हैं नौ। तो टोटल नौ प्रकार के विलयन होते हैं, नौ प्रकार के विलयन होते हैं। और इनमें से अगर हम ये कहें कि जो नौ प्रकार हैं, मुख्यतः इनके प्रकार तीन ही हैं और हर एक के तीन तीन प्रकार हैं, तो कितने हो गए? नौ हो गए। अब जो मैंने कहा मुख्यतः तीन प्रकार हैं, वो कैसे मुख्यतः तीन प्रकार हैं? हमें देखना है विलायक की प्रकृति को। तो बच्चों, विलायक मुख्य रोल प्ले करता है किसी विलयन में, क्योंकि विलायक की मात्रा अधिक होती है। तो अगर हम बच्चों विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयनों का वर्गीकरण देखें तो सिर्फ तीन प्रकार से है। तो एक तरफ हमने लिख दिया बच्चों विलेय की भौतिक अवस्था, विलेय की फिजिकल स्टेट। दूसरे तरफ हमने लिख दिया बच्चों विलायक की भौतिक अवस्था यानी सॉल्वेंट की फिजिकल स्टेट। और अगला हमने कॉलम बना दिया उदाहरण, जिसके अंतर्गत हम लोग जानेंगे बनने वाले विलयन का एग्जाम्पल। तो बच्चों नौ प्रकार के एग्जाम्पल कैसे हो सकते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। एक एग्जाम्पल हमने लिया जिसमें विलेय ठोस है और विलायक भी ठोस है। अगर दोनों की अवस्थाएं, भौतिक अवस्थाएं ठोस और ठोस हों तो बच्चों बनने वाले ऐसे विलयन को हम लोग कहते हैं ठोस विलयन। और इसका बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है मिश्र धातुएं। मिश्र धातुएं अर्थात एलॉयज। हम लोग बच्चों अपने घरों में पीतल का इस्तेमाल करते हैं। पीतल क्या होता है? कॉपर और टिन का और धातुओं का मिश्र धातु है एक, जिसके अंदर दो या अधिक धातुएं एक समांगी मिश्रण बनाते हुए एक निश्चित अनुपात में उपस्थित होती हैं।
इसी प्रकार से बच्चा हम लोग यूज़ करते हैं, कई बार आपने देखा होगा गोल्ड के ज्वेलरी, और गोल्ड में क्या मिला होता है, कुछ अनुपात में तांबा भी मिला होता है। जैसे 80% अगर गोल्ड है तो 20% उसमें तांबा भी उपस्थित है। अर्थात जो हम लोग गोल्ड पहनते हैं वो शुद्ध सोना नहीं है, उसमें कुछ 10 से 20% तांबा भी उपस्थित है जो गोल्ड को प्रदान करता है मजबूती, अर्थात हार्डनेस, कठोरता लाता है उसमें। तो जितनी भी मिश्र धातुएं हैं वो यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में लिखी जा सकती हैं। जैसे आप लिख सकते हैं गोल्ड कॉपर, या आप लिख सकते हैं कॉपर और जिंक। कॉपर और जिंक जैसे मिश्र धातु को बच्चों हम लोग बोलते हैं ब्रास। ठीक है, तो ये सारे एग्जाम्पल हैं। दूसरा एग्जाम्पल है बच्चों प्रकार के बारे में, जिसमें यदि विलेय के रूप में कोई द्रव हो और विलायक के रूप में बच्चों क्या हो, कोई द्रव हो, अर्थात एक द्रव का दूसरे द्रव में जो विलयन बनेगा वह बच्चों किस प्रकार का विलयन होगा, तो बच्चों उसे हम एक द्रव विलयन कहेंगे। और इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है अल्कोहल इन वाटर, यानी जब हम शराब को पानी में मिश्रणी करते हैं अर्थात मिलाते हैं तो शराब का जो पानी में विलयन होता है बच्चों वह कहलाता है एक द्रव विलयन, और इसमें दोनों जो विलेय और विलायक हैं वो दोनों द्रव अवस्था में हैं। क्या आप बता सकते हैं इसमें कौन विलेय है कौन विलायक है? जब शराब को पानी में मिलाया जाता है तो बच्चों शराब की क्वांटिटी होती है बहुत थोड़ी और पानी की क्वांटिटी होती है काफ़ी ज़्यादा। तो इससे आप समझ गए होंगे कि विलेय यहाँ पर अल्कोहल होगा और विलायक जो यहाँ पर होगा वह जल होगा। इन दोनों का जो बच्चों मिश्रण है वह समांग होता है। तीसरा विलयन बच्चों हम लोग यहाँ समझेंगे किसी गैस का गैस में विलयन। तो जब बच्चों एक गैस को दूसरे गैस में मिलाया जाता है तो इनके मिलने से सदैव एक समांग मिश्रण ही मिलता है। दो गैसें आपस में मिल करके कभी भी विषमांग विलयन नहीं बनाती। दो द्रव मिलकर के विषमांग हो सकते हैं, दो ठोसों का मिश्रण विषमांग हो सकता है, मगर दो गैसों का मिश्रण बच्चों कभी भी विषमांग नहीं हो सकता। तो दो गैसों का जो मिश्रण होता है बच्चों वो सदैव समांग होता है और इसका बढ़िया एग्जाम्पल है वायुमंडल में जो गैसें हैं। या आप किसी एक कंटेनर को ले लीजिए, उसके अंदर ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हीलियम आदि गैसों को भर दीजिए तो वो गैसें बच्चों सदैव समांग रूप से मिलेंगी, अर्थात उनके बीच में कोई भी प्रतिकर्षण ऐसा नहीं होगा जिसके कारण वो गैसें एक दूसरे से दूर भाग रही हों, अर्थात वे गैसें सदैव समांग रूप से ही मिलती हैं। फिर बच्चों हम लोग यहाँ पर देखेंगे चौथा एग्जाम्पल <clears throat> जो है किसी ठोस का द्रव में। जब बच्चों हम किसी ठोस को द्रव में मिलाते हैं तो ठोस और द्रव के बीच जो बनने वाला मिश्रण है वह भी समांग होना चाहिए। तो सोचिए ऐसा कोई एग्जाम्पल कि किसी सॉलिड को हम लिक्विड में मिलाएं और एक समांग मिश्रण प्राप्त हो। तो ठोस का द्रव में अभी आपने देखा, क्या देखा? ग्लूकोज का जल में विलयन, ग्लूकोज का जल में विलयन। या आप यहाँ पर शुगर लिख सकते हैं या आप यहाँ पर नमक भी ले सकते हैं। फिर पांचवा एग्जाम्पल है बच्चों, किसी ठोस का, देखिए ठोस का ठोस में विलयन हो गया, ठोस का द्रव में विलयन हो गया। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर बच्चों ठोस का गैस में विलयन। सोचिए कोई ठोस पदार्थ गैस में मिश्रणी हो और मिलके बना रहा हो एक समांगी मिश्रण। जी हाँ, तो ठोस का गैस में जो मिश्रण है उसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। देखिए मैं आपको इनर बोर्ड में समझाता हूँ। सॉलिड का गैस में विलयन, सॉलिड का गैस में विलयन हमें समझना है बच्चों। यहाँ पर देख सकते हैं आप सॉलिड का गैस में। तो जब बच्चों आप कपूर को, कपूर अर्थात कैम्फर, तो जब आप कैम्फर को जलाते हैं तो कैम्फर को जलाने पर क्या होता है, जो कैम्फर की वाष्प होती है, यानी कि कैम्फर को जलाने पर कैम्फर की वाष्प कहाँ चली जाती है बच्चों? वायुमंडलीय गैस में घुल जाती है, यानी मिल जाती है। तो बच्चों इस प्रकार से आपने देखा कि जो एक ठोस होता है, कैम्फर को हम लोग बच्चों कहते हैं कपूर। ठीक है, आपने कई बार पूजा करते समय इस्तेमाल किया होगा। कपूर के अलावा बच्चों इसका एक दूसरा एग्जाम्पल भी है नेफ्थलीन। जब आप नेफ्थलीन लेते हैं तो नेफ्थलीन का सूत्र क्या होता है बच्चों? नेफ्थलीन होता है जब आप दो बेंजीन रिंगों को आपस में जोड़ देते हैं तो बन जाता है क्या? नेफ्थलीन। इसका अणुसूत्र होता है सी टेन एच एट। तो जब आप नेफ्थलीन को बच्चों जलाते हैं तो नेफ्थलीन क्या होता है? नेफ्थलीन होता है कपड़ों में रखी जाने वाली वाइट कलर की बॉल्स, आपने अक्सर देखी होंगी। बच्चों आपने अक्सर यह भी देखा होगा कि जो ओडोनिल होती है वो भी समय के साथ साथ धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। आपने देखा होगा बच्चों टॉयलेट में यूज़ की जाने वाली भी जो सफ़ेद कलर के बॉल्स होती हैं वो सभी नेफ्थलीन बॉल्स होती हैं और यह भी समय के साथ साथ वायु में धीरे धीरे घुल जाती हैं, अर्थात गैस में बदल जाती हैं।
तो नेफ्थलीन है, कपूर है, और भी इसके उदाहरण हैं, जैसे आयोडीन है बच्चों। लैब में आप आयोडीन का प्रयोग कर सकते हैं, देख सकते हैं एक्सपेरिमेंट कि जब आयोडीन को हम गर्म करते हैं तो इसकी वाष्प सीधे वायुमंडल में चली जाती हैं, अर्थात आयोडीन जो ठोस है वह द्रव में नहीं पिघलता, यह सीधे गैस में बदल जाता है। और भी बच्चों इसके एग्जाम्पल हैं, एक और एग्जाम्पल आपको देते हैं अमोनियम क्लोराइड। तो बच्चों जो अमोनियम क्लोराइड है इसे हिंदी में नौसादर कहा जाता है, और नौसादर को भी बच्चों जब हम लोग गर्म करते हैं तो इसकी भी वाष्प सीधे गैस में चली जाती है, अर्थात वायुमंडल में चली जाती है। यह भी द्रव में नहीं बदलता, सीधे ठोस से गैस में बदल जाता है। तो आपने ये चार एग्जाम्पल देखे और चारों एग्जाम्पल में चाहे वो कैम्फर हो, नेफ्थलीन हो, आयोडीन हो, अमोनियम क्लोराइड हो, ये सभी के सभी पदार्थ बच्चों गर्म करने पर बिना द्रव में बदले सीधे गैस में बदल जा रहे हैं। तो इस क्रिया को बच्चों हम लोग कहते हैं ऊर्ध्वपातन अर्थात सब्लिमेशन। क्या कहते हैं? सब्लिमेशन कहते हैं। बहुत ही बढ़िया शब्द आपने जाना, इसे हिंदी में कहा जाता है ऊर्ध्वपातन। तो ऊर्ध्वपातन की क्रिया क्या होती है? ऊर्ध्वपातन की क्रिया होती है बच्चों, जब हम किसी, जब किसी ठोस को, जब, जब किसी ठोस को गर्म करने पर, गर्म करने पर वह सीधे गैस अवस्था में, गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाए, परिवर्तित हो जाए बिना द्रव अवस्था में, बिना द्रव अवस्था में बदले, तो इसे बच्चों क्या कहते हैं? सब्लिमेशन अर्थात ऊर्ध्वपातन की क्रिया कहते हैं। तो आपने समझा, कई बार यह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताइए अमोनियम क्लोराइड किस प्रकार का पदार्थ है। तो अमोनियम क्लोराइड एक ऐसा पदार्थ है जिसका ऊर्ध्वपातन हो जाता है। ठीक है, आपने समझा इस चीज़ को। तो अमोनियम क्लोराइड किस प्रकार, तो अमोनियम क्लोराइड किस प्रकार का पदार्थ है? तो अमोनियम क्लोराइड ऐसा पदार्थ है जिसका ऊर्ध्वपातन हो जाता है, अर्थात वह बिना ठोस से द्रव अवस्था में बदले सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। तो आपने जाना इसका एग्जाम्पल, तो यहाँ हम लिख देंगे ठोस का जो गैस में एग्जाम्पल है बच्चों वो किस प्रकार का है? ठोस का गैस में एग्जाम्पल है कपूर, नेफ्थलीन, और बच्चों क्या हो सकता है? <clears throat> अमोनियम क्लोराइड NH4Cl, iodine आदि। तो ये सब जो एग्जाम्पल है बच्चों, उसमें एक ठोस पदार्थ बिना द्रव में बदले सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है। अब हम लोग बच्चों जानते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल, और जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वह है, तो देखिए ठोस का ठोस में हो गया, ठोस का द्रव में हो गया, ठोस का गैस में हो गया। अब ऐसे ही हमको तीन द्रव के बनाने हैं, द्रव का द्रव में विलयन हो गया। अब हम देखते हैं बच्चों किसी द्रव का ठोस में विलयन। अब सोचिए कि एक द्रव किसी ठोस में मिल जाए और द्रव की मात्रा कम हो अर्थात वो विलेय के रूप में हो, और ठोस की मात्रा अधिक हो अर्थात विलायक के रूप में हो। इसका उल्टा अभी आपने देखा है, द्रव का ठोस, और इसका उल्टा क्या होगा, ठोस का द्रव। तो देखिए ठोस का द्रव अभी आपने देखा है, ठोस के द्रव के तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ग्लूकोज है जल में, यूरिया है जल में, नमक हो सकता है जल में इत्यादि। लेकिन आप सोचिए कि द्रव को ठोस में घोला जाए, ऐसा कोई एग्जाम्पल हमारे दैनिक जीवन में हमारे चारों तरफ आसपास है क्या? तो बच्चों इसका दैनिक जीवन में तो कोई उदाहरण हमें आसपास सामान्यतया देखने को नहीं मिलता, लेकिन केमिस्ट्री में इसका एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है और वो है बच्चों सोडियम अमलगम। क्या है? Sodium amalgam, NaHg। NaHg को बच्चों हम लोग कहते हैं सोडियम अमलगम, और सोडियम अमलगम भी बच्चों एक प्रकार का मिश्र धातु ही है जिसमें मरकरी सदैव द्रव अवस्था में होता है, जिसमें मरकरी किस अवस्था में होता है? द्रव अवस्था में होता है, और सोडियम सदैव ठोस अवस्था में होता है। तो देखिए बच्चों, देखा बच्चों आपने यहाँ पर मरकरी द्रव है, सोडियम ठोस है, तो सोडियम अमलगम जो है वह इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है जिसमें दोनों ही धातु हैं, सोडियम भी धातु है और मरकरी भी धातु है। तो क्या सोडियम के अलावा बच्चों और भी कोई ऐसी धातु है जो द्रव मरकरी में घुल जाती है? जी हाँ, तो सोडियम के जैसे ही बच्चों पोटेशियम भी है जो मरकरी के साथ घुल करके बनाता है पोटेशियम अमलगम। जिंक भी बनाता है जिंक अमलगम। इसका क्लास ट्वेल्थ में क्लीमेंसन अपचयन में बहुत प्रयोग होता है जिंक अमलगम का। ठीक है, तो आपने बच्चों यहाँ पर जाना कि ठोस का ठोस में विलयन, ठोस का द्रव में विलयन, ठोस का गैस में विलयन, द्रव का द्रव में, द्रव का ठोस में। अब जो सातवां उदाहरण है वह है बच्चों किसी द्रव का गैस में। तो सोचिए कोई लिक्विड किसी गैस में घुल जाए, क्या संभव है द्रव का गैस में विलयन? जी हाँ, जल वाष्प। जल वाष्प, जब आप जल को वाष्पित करते हैं, गर्म करते हैं, तो उसकी वाष्पें बनती हैं और वो सारी वाष्पें कहाँ चली जाती हैं? वायु में चली जाती हैं, अर्थात द्रव का गैस में विलयन प्राप्त हो जाता है। तो जलवाष्प इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं और हम जानते हैं विलयन नंबर आठ।
अब विलयन नंबर आठ बच्चों कौन सा हो सकता है, जरा सोच के बताइए। <clears throat> अब हमारे पास में कौन-कौन से विलयन बचे हैं बनाने के लिए? तो देखिए मैंने कहा था आपसे द्रव के तीन बनाने हैं, तो द्रव का द्रव में, द्रव का ठोस में और द्रव का गैस में हो गया। अब हमको तीन विलयन और प्राप्त करने हैं, माफ कीजिएगा दो, जो हमें बनाना है गैस का गैस में हो गया। अब सोचिए गैस का ठोस में और गैस का द्रव में विलयन कैसे बनेगा। गैस का ठोस में और गैस का द्रव में। तो आठवां एग्जाम्पल है गैस का ठोस में विलयन और नौवां एग्जाम्पल है गैस का द्रव में विलयन। तो बच्चों किसी गैस को किसी ठोस में मिलाना है, सोचिए जरा इसका कोई एग्जाम्पल है क्या? तो चलिए इसका एक एग्जाम्पल हम आपको देते हैं कि किस प्रकार से किसी गैस को क्या कर सकते हैं, ठोस में मिला सकते हैं। हम्म, यहां से तो किसी गैस का बच्चों हमें बनाना है ठोस में विलयन, गैस को सॉलिड में घोलना है। तो इसका बहुत ही खूबसूरत उदाहरण है केमिस्ट्री में, वो है बच्चों अधिशोषण। क्या है? अधिशोषण, जिसे हम लोग कहते हैं इंग्लिश में एडजॉर्प्शन। एडजॉर्प्शन, एडजॉर्प्शन क्या होता है? आप लोग को लग रहा होगा हमने स्पेलिंग गलत लिख दी क्या, एब्जॉर्प्शन सुना है हमने तो। जी नहीं बच्चों, एडजॉर्प्शन भी होता है, एब्जॉर्प्शन भी एक शब्द है, अवशोषण, और ये है बच्चों अधिशोषण। यहाँ पर क्या होता है कि हम किसी धातु की सतह लेते हैं। धातु की सतह बच्चों जैसे कि पैलेडियम धातु की सतह हो सकती है, निकल की हो सकती है, पीडी पैलेडियम होता है, डी ब्लॉक का एक तत्व है, निकल भी हो सकता है, प्लैटिनम भी हो सकता है। किसी भी धातु की आपने यहाँ पर एक सतह ले ली, यानी चूर्ण के रूप में आपने क्या किया, अपने घर के किसी एक कमरे में पैलेडियम का चूर्ण बिछा दिया और आपने उस कमरे के भीतर भर दी हाइड्रोजन गैस। तो बच्चों जो हाइड्रोजन गैस के अणु हैं वो समय के साथ साथ धीरे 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 पैलेडियम की सतह पर जाकर बैठ जाएंगे, पैलेडियम की सतह पर चिपक जाएंगे। इसे ही बच्चों हम कहते हैं अधिशोषण। अर्थात जब कोई गैस के अणु धीरे धीरे जाकर के पैलेडियम की सतह पर एकत्रित हो जाते हैं और अगर यह प्रोसेस देखा जाए तो यह प्रोसेस कहलाता है बच्चों अधिशोषण, अधिशोषण का प्रक्रम। तो क्या होता है अधिशोषण में? अधिशोषण में होता है बच्चों एक गैस का किसी धातु की सतह के ऊपर, सॉलिड धातु की सतह के ऊपर इकट्ठा हो जाना, एक्यूमुलेट हो जाना।
इस चीज़ को बच्चों हम क्लास ट्वेल्थ में ही चैप्टर नंबर फाइव पृष्ठ रसायन में पढ़ाएंगे, जहां पर अधिशोषण एक पूरा टॉपिक है आपके सिलेबस में। तो चलिए बच्चों, आपने सीखा और जाना कि जब किसी गैस अर्थात हाइड्रोजन को ठोस अर्थात पैलेडियम धातु की सतह के ऊपर अधिशोषित कराया जाता है तो यह भी एक समांग विलयन होता है जिसमें हाइड्रोजन गैस के रूप में और पैलेडियम धातु ठोस के रूप में होती है। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल में लिख सकते हैं कि गैस का जो ठोस में विलयन है वह है बच्चों हाइड्रोजन गैस का पैलेडियम धातु पर अधिशोषण, अधिशोषण, एडजॉर्प्शन। ठीक है, चलिए लास्ट एग्जांपल देखते हैं गैस का द्रव में। बहुत इंपॉर्टेंट है, most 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 example important है। गैस को द्रव में घोलना है और सोचिए जरा, गैस द्रव में घुलती हैं क्या? बिल्कुल घुलती हैं। अगर गैस द्रव में ना घुलें तो क्या जो एक्वेटिक लाइफ है वो संभव हो? बिल्कुल नहीं। एक्वेटिक लाइफ के लिए अर्थात जलीय जीवों के लिए श्वास लेने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता है और वे श्वास लेते हैं जल में घुली हुई ऑक्सीजन से। तो बच्चों जल में जो घुलित ऑक्सीजन होती है वह इसका उदाहरण है। जब आप सोडा वाटर पीते हैं या कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, शीतल पेय पदार्थ पीते हैं, तो उनमें भी बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड किसी द्रव के अंदर घुली होती है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि CO2 का जल में घुलना, हालांकि बहुत कम घुलती है, बहुत अधिक नहीं घुलती है। ऑक्सीजन का समुद्री जल या सामान्य जल में घुलना, या आप इतना बड़ा नहीं लिखना चाहते हैं तो आप केवल सोडा वाटर लिख दीजिए, तब भी सफिशिएंट है। तो ये तीनों एग्जाम्पल जो है बच्चों वो गैस के द्रव में उदाहरण को आपको समझा रहे हैं। तो देखिए बच्चों, इस प्रकार से आपने जाना कि जो टोटल विलयन हैं वो नौ प्रकार के हैं और इन नौ प्रकार में भी अगर हम देखें तो विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर अगर हम समझें तो बच्चों विलयनों के जो प्रकार हैं वो केवल और केवल कितने हैं? तीन हैं। देखिए विलायक यहाँ ठोस है, यहाँ पर भी विलायक ठोस है, और कहीं विलायक ठोस है क्या? तो देखिए यहाँ पर भी विलायक ठोस है। तो अगर हम देखा जाए, अगर हम कहें कि जो ठोस के विलयन हैं, ठोस का ठोस में बना, द्रव का ठोस में बना, गैस का ठोस में बना, तो जो विलायक की प्रकृति होगी, भौतिक अवस्था होगी, वही तो विलयन की भौतिक अवस्था होगी। तो विलयन की भौतिक अवस्था के आधार पर अगर हम कहें तो बच्चों विलयन तीन प्रकार के ही बन सकते हैं, या तो ठोस, या तो द्रव, या तो गैस। अब अगर उसमें हम विलय की भौतिक प्रकृति को बदलते जाएं तो बच्चों इस प्रकार से हमें नौ प्रकार के विलयन प्राप्त हो जाते हैं। विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयन तो सिर्फ तीन प्रकार के होते हैं, या तो ठोस विलयन होते हैं या तो बच्चों द्रव विलयन होते हैं। द्रव विलयन कैसे हैं जरा देखिए, द्रव का द्रव में विलयन, एक हो गया। दूसरा है बच्चों ठोस का द्रव में विलयन। तीसरा बच्चों विलयन कौन सा है? देखिए गैस का द्रव में विलयन। इसी प्रकार से बच्चों गैस के भी देख सकते हैं आप, गैस का गैस और ये गैस, तो तीन गैसीय विलयन है, तीन ठोस विलयन है और तीन द्रव विलयन है, और ऐसे मिला के विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर नौ, माफ कीजिएगा, तीन प्रकार के विलयन हैं और टोटल जो विलयनों के प्रकार हैं वो नौ हैं। आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों देखा आपने किस प्रकार से हमने विलेय तथा विलायक की भौतिक अवस्थाओं के आधार पर विलयनों का वर्गीकरण किया। तो अब बच्चों हम लोग को यहाँ पर जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है वो पढ़ना है किसी विलयन में विलेय की विलेयता क्या होती है। अर्थात जब हम किसी विलेय की मात्रा को, निश्चित मात्रा को किसी विलायक में घोलते हैं तो बच्चों विलेय की वह निश्चित मात्रा विलायक में धीमे-धीमे पूर्ण रूप से घुलती चली जाती है और इसी को ही बच्चों हम लोग कहते हैं विलेयता। तो चलिए जरा हम लोग सबसे पहले लिखते हैं इसकी परिभाषा और जानते हैं कि विलेयता क्या होती है। बच्चों हम लोग विलेयता को इंग्लिश में सॉल्युबिलिटी कहते हैं। विलेयता इंग्लिश में इसे कहते हैं सॉल्युबिलिटी। तो बच्चों विलेयता क्या होती है? किसी निश्चित ताप पर, किसी निश्चित ताप पर, ताप बच्चों निश्चित होना चाहिए, किसी निश्चित ताप पर विलायक के, विलायक के 100 ग्राम में, 100 ग्राम में घुलित, घुलित विलेय की मात्रा, घुलित विलेय की मात्रा, विलेय की मात्रा को विलेयता यानी सॉल्युबिलिटी कहते हैं, विलेयता कहते हैं। ठीक है। अब जैसे मैंने कहा कि 100 ग्राम में घुलित विलेय की मात्रा, अब मान लीजिए कि हमने 100 ग्राम में 30 ग्राम विलेय घोल दिया। कोई विलेय की मात्रा मान लीजिए नमक है, हमने नमक की 30 ग्राम मात्रा घोल दी। अब 30 ग्राम के बाद बच्चों और अधिक मात्रा नमक की पानी में नहीं घुल रही है, अर्थात अब 30 से ज़्यादा इकतीसवां या बत्तीसवां ग्राम नमक में, नमक का पानी में घोलना संभव नहीं हो पा रहा, अर्थात घुलना बंद हो गया है। तो बच्चों विलेयता के आधार पर ऐसे विलयनों को हम कहते हैं संतृप्त विलयन। तो बच्चों संतृप्त विलयन कैसे विलयन होते हैं? ऐसे विलयन होते हैं जिनमें और अधिक विलेय की मात्रा को विलायक में नहीं घोला जा सकता।
तो संतृप्त विलयन बच्चों क्या होते हैं? ऐसे विलयन होते हैं जिसमें और अधिक मात्रा विलेय की विलायक में किसी निश्चित ताप पर नहीं घोली जा सकती। जैसे मैंने कहा कि 30 ग्राम प्रति 100 ग्राम NaCl विलयन, तो बच्चों यह एक संतृप्त विलयन है क्योंकि यहाँ पर 30 ग्राम मात्रा 100 ग्राम विलायक में घोली जा चुकी है। अब अगर इससे अधिक मात्रा को हम घोलना चाहते हैं तो वह बच्चों नहीं घुलेगी, अर्थात यह हो गया एक संतृप्त विलयन। अगर हम इससे ज़्यादा मात्रा को घोलना चाहते हैं तो बच्चों हमें उसके लिए ताप को बढ़ाना पड़ेगा, और जब हम ताप को बढ़ाएंगे तो बच्चों और अधिक थोड़ी सी मात्रा विलेय की घुल जाएगी उसके अंदर, और ऐसी अवस्था में आपको प्राप्त होगा अति संतृप्त विलयन। तो बच्चों संतृप्तता के आधार पर भी विलयनों का वर्गीकरण इस प्रकार से किया जा सकता है कि अति संतृप्त, संतृप्त और असंतृप्त विलयन। अगर हम यहाँ पर कहें कि असंतृप्त विलयन क्या होंगे, तो असंतृप्त विलयन बच्चों ऐसे विलयन कहलाते हैं जिनमें विलेय की मात्रा एक निश्चित मात्रा से कम घुली हो। जैसे मैंने कहा 30 ग्राम नमक को पानी में घोलना चाहिए संतृप्त विलयन बनाने के लिए, तो बच्चों अगर 30 से कम मात्रा घुली है, 25 ग्राम या 28 ग्राम मात्रा ही घुली है नमक की पानी में, 100 ग्राम पानी में, तो बच्चों फिर ऐसे विलयन को हम कहेंगे असंतृप्त विलयन अर्थात अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो संतृप्त विलयन आपने समझा क्या होते हैं, ऐसे विलयन जिसमें और अधिक विलेय को ना घोला जा सके विलायक में। असंतृप्त विलयन ऐसे विलयन होते हैं जिसमें कि विलेय की मात्रा अभी और थोड़ी घुल सकती है, थोड़ी गुंजाइश है नमक के पानी में घुल सकने की, ऐसे विलयनों को असंतृप्त कहते हैं। जैसे आपको मान लीजिए चार रोटी की भूख है, आप चार रोटी सदैव खाते हैं, लेकिन किसी ने थोड़ा प्रेशर करके ज़बरदस्ती आपको चार से छः रोटी खिला दी, तो बच्चों ये हो गई अति संतृप्तता की अवस्था। और अगर आपको चार रोटियों की भूख है और किसी ने आपको दो ही रोटी परोसी और आपको दो की भूख बाकी रह गई, तो ऐसी अवस्था में बच्चों आप हैं असंतृप्त, यानी अभी आपका पेट पूर्णतया नहीं भरा है। तो आप समझ गए होंगे संतृप्त का अर्थात मतलब यह है कि जितने की आवश्यकता है उतना विलेय विलायक में घुला हुआ है। अति संतृप्त का मतलब जितने की आवश्यकता है उससे अधिक घुला हुआ है, ताप को बढ़ा करके हमने अधिक मात्रा में घोल दिया। और असंतृप्त का मतलब है जिस जितने की आवश्यकता है उतना भी नहीं घुला, उससे कम मात्रा में विलेय को विलायक में घोल के रखा गया है। तो आप समझ चुके होंगे बच्चों कि विलेयता के आधार पर संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन और अति संतृप्त विलयन, तीन प्रकार के विलयन हो सकते हैं।
अति संतृप्त विलयन। इनको अगर इंग्लिश में नाम दें तो बच्चों इनके इंग्लिश में नाम होते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन और सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो जैसे मान लीजिए 30 की आवश्यकता है और 30 घुला है तो बच्चों ये संतृप्त हो गया। अब 30 की आवश्यकता है और मान लीजिए 25 ग्राम ही घुला है प्रति 100 ग्राम में विलायक में, तो बच्चों ये हो गया असंतृप्त विलयन। और अगर 30 की आवश्यकता है और आपने घोल दिया 35 ग्राम या उससे अधिक प्रति 100 ग्राम में ताप को बढ़ा करके, तो बच्चों इसे फिर हम बोल देंगे अति संतृप्त विलयन, यानी ये अति संतृप्तता की अवस्था हो गई। तो देखा आपने कि किसी निश्चित ताप पर विलायक के 100 ग्राम में घुलित विलेय की जो मात्रा होती है उसे हम बच्चों उसकी विलेय की उस विलायक में विलेयता कहते हैं। उम्मीद है आपने यह समझ लिया होगा। विलेयता के आधार पर बच्चों हम लोग विलयनों को तीन भागों में डिवाइड करते हैं, संतृप्त, असंतृप्त और अतिसंतृप्त। आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग जानते हैं बच्चों कि किसी भी विलेय की, ठोस विलेय की किसी द्रव में जो विलेयता है उस पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए जरा, टॉपिक है कि विलेयता पर ताप का प्रभाव, विलेयता पर ताप का प्रभाव। तो जब भी बच्चों हम किसी ठोस पदार्थ को द्रव में घोलते हैं तो ठोस पदार्थ की द्रव में जो बच्चों विलेयता होती है वह ताप बढ़ाने पर बढ़ती जाती है। इसीलिए तो परिभाषा में कहा गया है किसी निश्चित ताप पर, क्योंकि अगर आप यहाँ ताप का परिवर्तन करेंगे तो बच्चों विलेयता भी परिवर्तित हो जाएगी। तो किसी निश्चित ताप पर जो मात्रा घुली होती है विलेय की 100 ग्राम विलायक में, वह विलेयता होती है। और यहाँ पर हमें पता करना है कि विलेयता पर ताप का प्रभाव क्या होता है। तो बच्चों जैसे जैसे आप ताप को बढ़ाते जाते हैं, इस अपवर्ड एरो का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जैसे जैसे आप ताप को बढ़ाते हैं, ताप को बढ़ाने के साथ साथ बच्चों किसी ठोस की, किसी ठोस की जो द्रव में विलेयता होती है वह बच्चों क्या होती है, बढ़ती ही घटती है, तो यह सदैव बढ़ती है। अर्थात ठोस की थोड़ी और अधिक मात्रा को, विलेय की मात्रा को विलायक में घोला जा सकता है जब भी हम ताप को बढ़ा देते हैं। तो आपने समझ लिया होगा कि ताप के बढ़ने से किसी ठोस की द्रव में विलेयता सदैव बढ़ती है। अगर आपको जानना है कि कारण क्यों घुलती है, तो बच्चों जब आप किसी द्रव का ताप बढ़ाते हो तो ताप बढ़ने से क्या होता है, अणुओं की गतिज ऊर्जाएं बढ़ती हैं। जब अणुओं की गतिज ऊर्जाएं बढ़ती हैं तो बच्चों अणुओं के मध्य में ज़्यादा स्थान खाली हो जाता है और उस खाली रिक्त स्थान में विलेय की थोड़ी सी और अधिक मात्रा डिसॉल्व हो जाती है, अर्थात घुल जाती है। तो ताप के बढ़ने के साथ साथ विलेय की अधिक मात्रा के घुलने का कारण है बच्चों कि ताप के बढ़ने से विलायक के अणुओं की गतिज ऊर्जाएँ बढ़ती हैं, जिससे कि उनके बीच में रिक्त स्थान पैदा हो जाते हैं और उन्हीं रिक्तियों में जाकर के थोड़ा और अधिक विलेय घुल जाता है। यह कारण है बच्चों किसी ठोस की द्रव में विलेयता के बढ़ने का। तो चलिए बच्चों, अब आगे हम लोग जानते हैं कि अगर हम किसी विलेय को, सपोज नमक को पानी में घोलते हैं तो नमक पानी में बड़े आसानी से घुल जाता है, लेकिन अगर हम इसी नमक को पानी के अलावा बेंजीन में घोलने का प्रयास करें या केरोसिन ऑयल में घोलने का प्रयास करें, बच्चों आपने तारपीन का तेल तो देखा ही होगा, जो हम पेंट करने के लिए कई बार पेंट में मिलाते हैं पेंट करते समय, उस तेल में अगर हम नमक की मात्रा को घोलें तो क्या नमक की विलेयता जल के समान ही तारपीन के तेल में भी होगी? क्या नमक तारपीन के तेल में भी घुल जाएगा? तो बच्चों आपका निश्चित तौर पे उत्तर होगा नहीं घुलेगा। अर्थात कि विलेय की किसी एक निश्चित विलायक में, अर्थात एक पर्टिकुलर विलायक में ही विलेयता का माप किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि वह विलायक जिस प्रकार से जल में घुलनशीलता प्रदर्शित कर रहा है उसी प्रकार से उस विल, उस विलेय पदार्थ की विलेयता प्रत्येक विलायक में होगी, अर्थात वह प्रत्येक द्रव में उसी प्रकार से घुल जाएगा, उतना ही घुल जाएगा, ये निश्चित नहीं है। अर्थात विलायक की प्रकृति भी बच्चों भिन्न भिन्न हो जाने से विलेय की मात्रा भिन्न भिन्न हो सकती है। और कई बार तो बच्चों अगर विलायक की प्रकृति बहुत अलग हो गई तो विलेय की बिल्कुल भी मात्रा विलायक में नहीं घुलती। जैसे नमक की मात्रा, अभी मैंने उदाहरण लिया था एक एग्जाम्पल के तौर पे कि 30 ग्राम घुल रही थी 100 ग्राम पानी में, लेकिन अगर हम इसे केरोसिन ऑयल में या इसे हम तारपीन तेल में घोलेंगे तो बच्चों एक भी ग्राम नहीं घुलेगा। अर्थात नमक जो है, NaCl जो है, वो पानी के अलावा दूसरे कार्बनिक विलायकों में घुलनशील नहीं है। अर्थात प्रकृति के आधार पर विलायक दो प्रकार के हो सकते हैं, एक विलायक ऐसे जिन्हें ध्रुवी कहा गया और एक विलायक ऐसे जिनमें नमक नहीं घुलता, उन्हें अध्रुवी कहा गया। तो बच्चों विलायक की प्रकृति क्या होती है? विलायक की प्रकृति, तो हम लोग विलायक की प्रकृति को बच्चों यहाँ समझ रहे हैं। तो विलायक की प्रकृति बच्चों या तो ध्रुवीय हो सकती है, ध्रुवीय अर्थात पोलर, और बच्चों विलायक की प्रकृति हो सकती है अध्रुवीय, अध्रुवीय का अर्थात non polar, non polar. Polar विलायक अर्थात ध्रुवीय विलायक बच्चों ऐसे विलायक होते हैं जिनमें कुछ ना कुछ आवेश उपस्थित होता है जो वैद्युत द्विध्रुव की भांति बिहेव कर सकते हैं, जैसे जल का अणु। तो जो जल का अणु होता है बच्चों, उसमें ऑक्सीजन के परमाणु पर थोड़ा सा ऋणावेश होता है और हाइड्रोजन के परमाणुओं पर थोड़ा सा आंशिक धनावेश होता है। तो बच्चों, यह बिहेव कर सकता है, व्यवहार कर सकता है एक द्विध्रुव की भांति, जिसमें दो ध्रुव हैं, एक धनावेश दूसरा ऋणावेश। तो बच्चों, वे सभी विलायक जिनमें कुछ न कुछ आवेश की मात्रा उपस्थित होती है, प्लस और माइनस की, उन्हें बच्चों कहा जाता है ध्रुवीय विलायक, और जल सबसे बड़ा ध्रुवीय विलायक माना जाता है। इसे सर्वात्रिक विलायक भी बच्चों कहा जाता है। तो जल बच्चों एक ध्रुवीय विलायक है, तो निश्चित तौर पे हमेशा ऐसे यौगिक जिनमें कुछ आवेश है वे जल में घुल जाएंगे, क्योंकि घुलने का केवल एक ही नियम है, सेम डिसॉल्व सेम और same like same, same like same और same dissolve same, same dissolve same, यानी जो जैसी प्रकृति का है वो वैसी प्रकृति में ही घुल जाएगा। आपने सामान्य जीवन में भी ऐसा अनुभव देखा होगा कि अगर कोई शरारती लड़का है तो उसे मज़ा उन्हीं लड़कों के साथ में आता है जो शरारती हैं। उसे सीधे साधे क्लास में बच्चे पसंद नहीं आते हैं, वो उन्हीं के संगत में बैठेगा जो शरारती हैं। कोई बच्चा पढ़ने वाला है तो उसे उन्हीं बच्चों की संगत पसंद आएगी क्लास में जो पढ़ने वाले होंगे। कई बार ऐसा होता है कि एक नए बच्चे का एडमिशन क्लास में हुआ तो वो नया बच्चा धीरे-धीरे क्लास के बच्चों में अपनी पहचान बनाता है और देखता है कि कौन से बच्चे उसकी प्रकृति के हैं। अगर वह बच्चा पढ़ने वाला है तो पढ़ने वालों की संगत में चला जाता है और नहीं पढ़ने वाला है तो वो नहीं पढ़ने वालों की संगत में चला जाता है। तो ऐसे जीवन में तमाम जगह पर ये उदाहरण देखने को मिलते हैं, हमारे समाज में भी ऐसा बहुत जगह देखने को मिलता है। तो यह बच्चों प्रकृति पर निर्भर करता है। अगर विलेय की प्रकृति में आवेश है तो बच्चों वो जल में घुल जाएगा, और अगर विलेय की प्रकृति में आवेश नहीं है, अर्थात विलेय पर कोई भी आवेश नहीं है, विलेय भी कैसा है, कार्बनिक यौगिक है, तो वह घुलना चाहेगा ऐसे विलायकों में जिसमें आवेश ना हो। जैसे कि हम यहाँ बात करें नमक की, तो नमक में बच्चों होता है Na plus C L minus. नमक में आवेश है, प्लस माइनस है, और जल में भी है, तो दोनों की प्रकृति क्या हो गई, समान। अर्थात नमक को पानी में घोलेंगे तो नमक पानी में घुल जाएगा। इसी को हमने कहा same like same, same dissolve same. इस सेम का मतलब है विलेय की प्रकृति और इस सेम का मतलब है विलायक की प्रकृति। तो अगर विलेय और विलायक की प्रकृति बच्चों समान हैं तो वे एक दूसरे को लाइक करेंगे, अर्थात पसंद करेंगे, और वे एक दूसरे को पसंद करते हुए एक दूसरे में मिल जाएंगे और समांगी मिश्रण बना देंगे। इसी का उल्टा अगर बच्चों हम बात करें तो अध्रुवीय विलायक कैसे होते हैं? अध्रुवीय विलायक ऐसे विलायक होते हैं जिनमें कोई आवेश की मात्रा उपस्थित नहीं होती। जैसे यहाँ हम बात करें तो carbon disulphide, carbon tetrachloride, benzene, toluene इत्यादि बहुत सारे विलायक हो सकते हैं।
ईथर, एल्डिहाइड, कीटोन वगैरह वगैरह। और इनमें बच्चे सदा वही विलेय पदार्थ घुलते हैं जो इन्हीं के जैसे कार्बनिक यौगिक होते हैं। तो जनरली हम एक स्टेटमेंट दे सकते हैं कि जो अकार्बनिक पदार्थ हैं जिनमें कार्बन नहीं है वे जल में घुल जाते हैं, क्योंकि जल में भी कार्बन का कोई परमाणु नहीं है। और जो कार्बनिक विलेय हैं, जो कार्बनिक पदार्थ है अर्थात जिनमें कार्बन उपस्थित है, तो वे बच्चों इन विलायकों में घुल जाते हैं क्योंकि इनमें कार्बन है। ये सभी बच्चों द्रव अवस्था में पाए जाते हैं। पानी के समान ही बेंजीन भी द्रव है। अगर आपको एक ग्लास में बेंजीन दे दें और पानी दे दें तो दोनों देखने में एक समान लगते हैं। दोनों, अगर आप नहीं जानते हैं कि इसमें पानी नहीं बेंजीन रखा है, तो हो सकता है संभव हो आप उठा करके जैसे ही नाक के पास ले जाएं तो आपको उसकी स्मेल से थोड़ा समझ में आएगा ये पानी नहीं है, वरना आप इन दोनों में अलग-अलग भी आसानी से देख के नहीं कर सकते। तो दोनों बच्चों देखने में एक समान होते हैं, चाहे बेंजीन हो चाहे पानी हो, लेकिन प्रकृति में बच्चों अंतर बहुत बड़ा होता है। एक ध्रुवीय प्रकृति का है और दूसरा अध्रुवीय प्रकृति का है। एक में नमक घुलेगा, दूसरे में नमक नहीं घुलेगा। तो समझ लिया है आपने बच्चे यहाँ पर ध्रुवीय और अध्रुवीय विलायकों को। एक कोई एग्जाम्पल बच जान लेते हैं जो अध्रुवीय विलायकों में घुलेगा और पानी में नहीं घुलेगा। तो चलिए बच्चों जल्दी से एक एग्जाम्पल सोच के बताइए कि कौन सा ऐसा पदार्थ है जो इनमें घुलेगा मगर जल में नहीं घुलेगा। तो बच्चों देखिए एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। आप सभी लोग टॉलुइन का नाम जानते हैं, T O L O U E N E, toluene. इसका सूत्र होता है जब बेंजीन के ऊपर हम सी एच थ्री लगा देते हैं तो ये बन जाता है टॉलुइन। क्या बन जाता है? टॉलुइन। अगर हमें टॉलुइन को बच्चों घोलना हो, टॉलुइन को मिलाना हो, तो टॉलुइन एक द्रव है और इस द्रव को अगर आप पानी में मिलाओगे तो दोनों अलग-अलग लेयर में बैठ जाएंगे। पानी की लेयर और टॉलुइन की दो परतें बन जाएंगी, अर्थात दोनों अमिश्रणीय हैं, दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते, अर्थात एक दूसरे में डिसॉल्व नहीं होंगे, एक दूसरे में नहीं विलय होंगे। लेकिन अगर इसी टॉलुइन को आप बेंजीन में मिला दो तो बच्चों बेंजीन के साथ टॉलुइन बड़े आराम से मिश्रणीय है, बहुत प्यार से घुल जाएगा। इन दोनों के कणों में कोई भी अंतर नहीं रहेगा, दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर के समांग विलयन बना देंगे। तो आपने देखा बच्चों की टॉलुइन का जो बेंजीन में विलयन होगा वह होगा समांग विलयन, लेकिन इसी टॉलुइन का अगर पानी में विलयन बनाएंगे तो वह होगा विषमांग विलयन। तो आपने अच्छे से समझा। आज के लिए बच्चों हम लोग इस वीडियो लेक्चर में इतना ही।
रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर जो हम लेकर के आपके लिए आ रहे हैं उसमें हम आपको बताएंगे कि सांद्रता क्या होती है और सांद्रता पद क्या होते हैं। सांद्रता पदों में बच्चों हम लोग नॉर्मलता, मोलरता, मोलता, मोल प्रभाज इत्यादि चीज़ों के बारे में जानेंगे और करेंगे इनके न्यूमेरिकल्स को। वैसे ये सांद्रता पद आपको क्लास इलेवेंथ में भी पढ़ाए गए हैं, लेकिन क्लास इलेवेंथ में हो सकता है कोरोना की वजह से आप लोग इतना ध्यान न दे पाए हों, इसलिए हम यहाँ पर भी इन पदों का बहुत विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे और करेंगे इनसे संबंधित छोटे-मोटे प्रश्नों को। इस वीडियो लेक्चर को आप लोग बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जो वीडियो लेक्चर नंबर टू आएगा, क्योंकि उसमें जो सांद्रता पद हम प्रयोग करने वाले हैं, सीखने वाले हैं, उनका प्रयोग जो अणुसंख्य गुणधर्म है वहाँ पर बहुत अधिक होता है। तो चलिए बच्चों, अगर आपको मेरी बातें जेन्युइन लगी हों तो अपने दोस्तों तक इनको ज़रूर पहुंचाइए। Good day, good bye, thank you.